Hi everyone, welcome to Current Crunch. आज के हमारे वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं आइडियल टाइप्स। करंटली हम max weber डिस्कस कर रहे हैं। मार्क्स एंड Durkheim हमारा कंप्लीट हो गया है। जिसने अभी तक नहीं देखा है, go through the previous videos. आपको चैनल पे लिंक मिल जाएगी सोशल थिंकर्स प्लेलिस्ट की या Nitin Sangwan प्लेलिस्ट की, जिसमें आपको सारे videos first second third fourth chapter Nitin Sangwan sir की बुक का मिल जाएगा। ठीक है, आइडियल टाइप्स का इंट्रोडक्शन जो है हमने कल दे दिया था, पुराने वीडियो में हमने दे दिया था। तो उसमें आ, मैंने आपको कहा था कि आइडियल टाइप एक जनरल फ्रेमवर्क है जो आप कंस्ट्रक्ट करते हो। फिर अगर आपको कोई भी मीनिंग एस्टैब्लिश करना है, वो मीनिंग समझने के लिए आप उन आइडियल टाइप्स को रेफर कर सकते हो अपनी रिसर्च कंडक्ट करने के लिए। That means meanings को इंटरप्रेट करने का ये एक साइंटिफिक तरीका आप उसको बोल सकते हो। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ठीक है, जो आपको max weber ने दिया था। अब हम देखते हैं सर ने बुक में क्या लिखा है। वेबर ने कहा था सोशोलॉजिस्ट को डेवलप करने चाहिए कंसेप्चुअल टूल्स जो बाद में हिस्टोरियन, सोशोलॉजिस्ट वगैरह रेफर कर सकेंगे। उसके लिए उन्होंने डेवलप किया आइडियल टाइप्स को। इन्होंने डिफाइन किया वन साइडेड एसेंचुएशन इसको या वन साइडेड एग्जैजरेशन भी बोला जा सकता है of one or more points of view and the and by the synthesis of uh, a great many diffuse, discrete or more more or less present and occasionally absent concrete individual phenomena, fine, which are arranged according to those one-sidedly emphasized viewpoints into a unified analytical construct. तो ये एक मेंटल कंस्ट्रक्ट आप इसको बोल सकते हो, किसी एक चीज़ का बनाते हो। मैंने आपको डेमोक्रेसी की एग्जांपल दी थी, ठीक है। तो ये वन साइडेड एसेंचुएशन है या वन साइडेड एग्जैजरेशन है, इसका क्या मतलब हुआ? देखो, जो डेमोक्रेसी अगर हम एग्जाम्पल लेके समझते हैं या रिलीजन की एग्जाम्पल समझो, हम एक रिलीजन का जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ठीक है, एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक्स, जो रिलीजन आप बुक्स में अगर रिलीजन देखो, रिलीजन के क्या क्या सारी चीज़ें हैं जो बिल्कुल परफेक्टली रिलीजन को डिस्क्राइब करते हैं, वो वो चीज़ें नहीं होती हैं। ये बिल्कुल उसकी मिरर इमेज नहीं है, ये वो है मेंटल कंस्ट्रक्ट जो रियल वर्ल्ड में प्रेजेंट है, और वो बेस होता है किसके इंटरेस्ट पे? रिसर्चर के इंटरेस्ट पे। क्योंकि आइडियल टाइप क्या है, वो आइडियल टाइप कौन बना रहा है? रिसर्चर बना रहा है। तो वो क्या करेगा, वो देखेगा रियलिटी क्या है रिलीजन की वर्ल्ड में, रिलीजन के बारे में क्या बोला जाता था, क्या इवॉल्व हुआ, कैसे हुआ, वो सारी चीज़ें इसके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। इसको देखना है रियल इमेज, रियल वर्ल्ड में रिलीजन क्या है, उसके बेसिस पे आइडियल टाइप्स बनाएगा। तो वो इसके इंटरेस्ट पे बेस बेस्ड होता है। इसीलिए वन साइडेड एग्जैजरेशन या वन साइडेड एसेंचुएशन इसको बोलते हैं। ये किसी भी चीज़ को उसके परफेक्ट फॉर्म में या मोस्ट डिजायरेबल फॉर्म में कंस्ट्रक्ट नहीं करते। ऐसा नहीं रिलीजन को आप परफेक्टली डिस्क्राइब करो, नहीं, रियलिटी में जो रिलीजन एग्जिस्ट करता है सोसाइटी में, उसका आप एक आइडियल टाइप बनाओगे।
जो बाद में आपको हेल्प करेगा किसी भी रिलीजन को समझने के लिए, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, अ, इस बुक में ही आगे आपको चैप्टर में ही एग्जाम्पल मिलेगी, जैसे आपको सेवनटीन सेंचुरी, अ, के अराउंड जो एक्टिविटीज़, कमर्शियल एक्टिविटीज़ हो रही थी या वो टाइम था जब आपका कमर्शियल रेवोल्यूशन चल रहा था, उसको अगर समझना होगा तो उसके लिए आप आइडियल टाइप ऑफ कैपिटलिज्म बनाओगे। आपने आइडियल टाइप ऑफ कैपिटलिज्म बनाया तो सेवनटीन सेंचुरी में जो चीज़ हो रही थी कमर्शियल, कमर्शियल लाइंस पे, वो समझना आपके लिए ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे आपकी आइडियल टाइप जो है वो हेल्प करता है आपको कोई भी रिसर्च कंडक्ट, अ, करने के लिए, आपका काम आसान बनाता है। फाइन, आगे देखते हैं, ये होगी डेफिनेशन। वेबर ने कहा था आइडियल टाइप जो है it has to be derived inductively from the real world, जैसे मैंने आपको बोला of social history, and not deductively और from the personal judgments alone. तो इसमें पर्सनल जजमेंट्स भी नहीं आते हैं। रिसर्चर ये भी रिलीजन के बारे में नहीं लिख सकता है जो वो रिलीजन को समझता है, उसको रियल पिक्चर डिस्क्राइब करनी है जो वर्ल्ड में अभी रिलीजन की चल रही है। हमें पता है हमारे पास दो प्रोसीजर्स होते हैं, इंडक्टिव और डिडक्टिव। ये हमने थर्ड चैप्टर में पढ़ लिया है। इंडक्टिव होता है अगर आपके पास फैक्ट्स हैं, ठीक है, आपके पास अलग फैक्ट्स हैं, उन फैक्ट्स के बेसिस पे आप अपनी थियोरी बना रहे हो, ठीक है। तो मतलब एक पर्टिकुलर चीज से आप एक जनरल चीज पे जा रहे हो, वो आपका इंडक्टिविटी है या आपका इंडक्टिव अप्रोच है। और डिडक्टिव इसका बिल्कुल उल्टा है। डिडक्टिव में आप क्या करते हो, आपके पास थियोरी ऑलरेडी होती है, that means यहाँ पे आप जनरल से कहाँ जा रहे हो, फिर आप फैक्ट्स डिड्यूस करते हो, उस थियोरी में से फैक्ट्स डिराइव कर रहे हो, कंक्लूजन डिराइव कर रहे हो, जनरल से आप एक पर्टिकुलर चीज पे जा रहे हो, ये आपका डिडक्शन है और ये आपका इंडक्शन है, ठीक है। वेबर के जो आइडियल टाइप्स हैं is a type of objective methodology to study social action. Social, वो हमने Social Action के आइडियल टाइप्स पढ़ लिए थे, याद है आपको, traditional, effective, work rational and word rational, वो आइडियल टाइप्स थे Social Action के। तो ये बेसिकली उन्होंने क्या कहा था, मीनिंग्स को समझो, उसके लिए साइंटिफिकली समझो मीनिंग को, तो वो साइंटिफिक समझने के लिए कुछ मेथड्स दिए थे, जैसे आपका वर्स्टर्न मेथड था, वैसे ही आपका आइडियल टाइप मेथड भी है जो साइंटिफिकली समझता है कोई भी meanings established by the actors. जो कॉन्सेप्ट है ये आप नहीं बोल सकते बिल्कुल नया है, क्योंकि Durkheim का जो टाइप्स ऑफ सुसाइड है उसको भी एक आइडियल टाइप्स ऑफ सुसाइड आप मान सकते हो। ये मोस्ट डिजायरेबल और परफेक्ट नहीं होते हैं, ये वो एक्चुअली होते हैं जो रियलिटी में हो रहे हैं वर्ल्ड में, ठीक है। किसी, अ, आप एम्फेसाइज करते हो एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक्स किसी एक सोशल आइटम के, ठीक है। It constitutes various elements, though are abstract but can be later recombined and reconstituted, reconstituted to understand a particular reality. जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में डेमोक्रेसी की एग्जांपल बोली, एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म में आपने उसको लिखा कि कोई आपने ची-, अभी आप कोई रियलिटी तो नहीं लिख रहे हो ना, आप बस लिख रहे हो क्या एसेंशियल चीजें हैं डेमोक्रेसी की। फिर आप रियलिटी में फॉर एग्जांपल इंडिया की डेमोक्रेसी समझोगे तो आप देखोगे हाँ यहाँ पे कोलिशन होती है, यहाँ पे इतनी सारी पार्टीज जो है वो इलेक्शन लड़ती हैं, ठीक है, that means multi party system है। तो फिर उस एब्स्ट्रैक्ट के बेसिस पे आप क्या करते हो, एक पर्टिकुलर रियलिटी को समझने की कोशिश करते हो। तो इसको मेजरिंग रॉड भी बोला गया है, मेजरिंग रॉड, uh, फेयर इनफ आप बोल सकते हो इसको, अभी तक तो आपको इतना समझ आ गया होगा। They are the heuristic devices.
इसको ह्यूरिस्टिक डिवाइसेस भी इसलिए बोला गया क्योंकि शॉर्टकट है आपकी चीज़ों को समझने के लिए, जो आपको हेल्प करती है बड़ी बड़ी चीज़ों को शॉर्टकट से आप समझ सकते हो। They are useful in doing empirical research, क्योंकि वही बेसिक था एम्पेरिकल रिसर्च करना ही जो बेसिक फंडा था वेबर का, इसीलिए लेके आए थे। और अंडरस्टैंड करना specific aspect of the social world, कोई भी चीज़ को आप समझ सकते हो, ब्यूरोक्रेसी हो, डेमोक्रेसी हो, रिलीजन हो, ठीक है, फैमिली हो, किसी भी चीज़ को आप समझ सकते हो। वेबर ने कहा था आइडियल टाइप एक रियलिटी खुद से नहीं है, but it is a way to express the reality, ठीक है। वेबर ने कहा in function is its function is comparison with the empirical reality in order to establish divergence और सिमिलैरिटीज, ठीक है, कि आप डाइवर्जेंस भी इससे समझ सकते हो और सिमिलैरिटीज भी समझ सकते हो। अगेन डेमोक्रेसी की एग्जांपल लेके उसका आइडियल टाइप बनाया तो फिर आप किसी भी कंट्री की डेमोक्रेसी को समझ सकते हो कि वो एक्चुअल डेमोक्रेटिक है या नहीं है। To describe them uh, with the most unambiguously intelligible concepts and to understand and explain them causally, ठीक है, आप अंडरस्टैंड कर सकते हो with the most unambiguously intelligible concepts, मतलब जो आपने फ्रेमवर्क बनाया आप उसको अनएम्बिगुअसली, अब उसमें कोई एम्बिगुइटी तो नहीं रही ना, क्योंकि आपके पास अगर पाँच छः पॉइंट्स आ गए डेमोक्रेसी के, हम डेमोक्रेसी या ब्यूरोक्रेसी के आपके पास पाँच एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक्स आ गए, तो आप अनएम्बिगुअसली आप उसको समझ सकते हो किसी भी ब्यूरोक्रेसी को, अब उसमें कोई एम्बिगुइटी नहीं है क्योंकि आपके पास कंक्रीट कुछ पॉइंट्स आ गए हैं। Ideal type is not a conception of a perfect or desirable, but it is a most pure or typical form of a certain phenomena, ठीक है, फेयर इनफ। उसके बाद वो डिराइव होते हैं रियल वर्ल्ड से, mirror images of that world वो नहीं होती हैं, जो रियल वर्ल्ड में एक्चुअल चल रहा है वो वो आप आइडियल टाइप उस पर अपना बेस करते हो। ये बेस्ड किस पे होता है? ऑन रिसर्चर्स इंटरेस्ट, इसीलिए इसको क्रिटिसाइज भी किया जाता है कि कहीं ना कहीं इसमें सब्जेक्टिविटी आ जाती है, क्योंकि रिसर्चर ही तो है ना जो आइडियल टाइप बना रहा है, तो जो आइडियल टाइप बना रहा है that means वो खुद से बना रहा है, उसके दिमाग में कुछ ना कुछ तो अपना आएगा अपनी तरफ से, तो वहां पे सब्जेक्टिविटी आ जाती है, ठीक है। Need for building an ideal type arises from the nature of social reality itself, क्योंकि देखो इस पैराग्राफ में क्या कहता है ये कि, कि आ, सो, हमारी जो सोसाइटी है वो इतनी कॉम्प्लेक्स है। अगर मैं आपको ऐसे ही बोलूँ, आपके पास कोई फ्रेमवर्क नहीं है, कुछ नहीं है, मैं आपको बोलूँ कि रिलीजन के बारे में कुछ लिखो, ठीक है, क्योंकि कॉम्प्लेक्सिटी है, इतने सारे रिलीजन्स है, इतनी सारी चीज़ें हैं रिलीजन को लेके, आप कैसे बनाओ, आप कैसे लिखोगे उस पर, कैसे रिसर्च करोगे उस पर, आपको कोई डायरेक्शन नहीं है। तो आइडियल टाइप से क्या करते हो, कुछ क्रिटिकल फीचर्स लिख के आप उनको इंपॉर्टेंस दे के अपना आइडियल टाइप बनाओ, उसके बेसिस पे फिर आप दुनिया का कोई भी रिलीजन जो है वो स्टडी कर, कर सकते हो। यही यहीं पे लिखा हुआ है कि to understand each part, features of that part must be understood separately, ठीक है, क्योंकि अगर आप खुद से समझना चाहो, चाहो आप होल पिक्चर को नहीं समझ सकते, आप रिलीजन ऐसा होल को नहीं समझ सकते, आपको कुछ कुछ आइडिया होगा रिलीजन का जो आप पार्ट्स में समझ सकते हो, लेकिन अगर आपने आइडियल टाइप बनाया, आपके पास फॉर एग्जाम्पल दस पॉइंट्स हैं, तो कहीं ना कहीं आपके पास एक काइंड ऑफ होल पिक्चर बन जाएगी उस सोशल फिनोमेना की।
जो ideal types हैं, देखो ideal types की फॉर्मुलेशन कैसे होती है, इसको फॉर्मुलेट करने के लिए आपको ट्रेन्ड इन्वेस्टिगेटर की ज़रूरत पड़-, पड़ती है जो ठीक है अच्छे से इसको फॉर्मुलेट कर सके। और ये बेस्ड होते हैं interpretation of the investigator, not on but are definite specific traits which constitute the reality. Although ये उसके इंटरप्रिटेशन पे होते हैं, लेकिन कोई स्पेसिफिक ट्रेट्स होते हैं जो आपकी रियलिटी आपके सामने लेके आते हैं। इसीलिए आपका इन्वेस्टिगेटर है काफ़ी ट्रेन्ड होना चाहिए, अदरवाइज सब्जेक्टिविटी का एलिमेंट इसमें बहुत ज़्यादा होगा। तो वेबर ने जो ideal types बनाए उसको हम ग्रुप कर सकते हैं कुछ कैटेगरीज में। हिस्टोरिकल पर्टिकुलर, जिसमें उन्होंने कुछ हिस्ट्री से रिलेटेड जैसे एंशिएंट सिटी, प्रोटेस्टेंट एथिक्स और कैपिटलिज्म वगैरह के ideal types बनाए। Ideal types of abstract phenomena in social reality, जैसे आपके सोशल एक्शन अथॉरिटी, कुछ एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स के फिनोमेना के इन्होंने ideal types बनाए। पर्टिकुलर बिहेवियर के, इकोनॉमिक पॉलिटिकल बिहेवियर टाइप्स के, स्ट्रक्चरल ideal types जैसे ट्रेडिशनल डोमिनेशन हो गया, इसमें इन्होंने cause and consequence of social action इनके ideal types बनाए। ठीक है, जैसे हमने Social Action के ideal types पढ़े थे, वो स्ट्रक्चरल ideal types में आएंगे। तो कुछ ideal types आपके पास रेडी हैं, तो ideal types का एक बेनिफिट क्या है, आपके पास एक रेडीमेड मटेरियल आ गया। अब अगर आपको कोई भी Social Action पढ़ना है तो आप आराम से उसके ideal types देख के बता सकते हो कि किस टाइप का Social Action है और उसके क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो अब आपके रिसर्च को एक डायरेक्शन भी काइंड ऑफ मिल गई और आपके लिए वो थोड़ा ईजी भी हो गया आपका काम। वेबर ने क्या किया, इन्होंने मिडिल ग्राउंड फाइंड किया बिटवीन नोमोथेटिक एंड इडियोग्राफिक। देखो नोमोथेटिक मैंने ये अगेन हमने शायद डिस्कस किया है थर्ड CHAPTER में। नोमोथेटिक होता है जिसमें आप जनरलाइज यूनिवर्सल प्रिंसिपल्स बनाते हो और इडियोग्राफिक होता है जिसमें आप स्पेसिफिक चीज़ें डिस्क्राइब करते हो, चाहे वो कोई स्पेसिफिक पर्टिकुलर फिनोमेना हो। तो उसके बीच में इन्होंने मिडिल ग्राउंड फाइंड किया, क्यों इन्होंने कहा कि आइडियल टाइप इतना ज़्यादा यूनिवर्सल भी नहीं होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल आप रिलीजन का आइडियल टाइप बना रहे हो, ये ऐसा भी नहीं होना चाहिए जिसमें आप history of religion in general वैसे टाइप के आइडियल टाइप बनाओ, या इतना स्पेसिफिक भी नहीं होना चाहिए कि आप अपना उसमें जो है व्यू पॉइंट कि आप रिलीजन को क्या समझते हो, इंडिविजुअल एक्सपीरियंस क्या है रिलीजन का लेके, इंडिविजुअल्स रिलीजियस एक्सपीरियंस, ऐसी चीज़ें हो। आपको इनके बीच का एक मिडिल ग्राउंड निकालना है ना, आपको बिल्कुल general nomothetic universal laws universal religion वैसे करके चीज़ें लिखनी है ना, आपको बिल्कुल इडियोग्राफिक इतना स्पेसिफिक होके आप अपना एक्सपीरियंस ही उसमें ideal types में डिस्क्राइब करना शुरू हो जाओ कि रिलीजन ऐसी ऐसी चीज़ें हैं। तो आपको एक मिडिल ग्राउंड फाइंड करने की कोशिश करनी है, ठीक है। और उन्होंने कहा आइडियल टाइप आप एक ही साथ नहीं बना सकते क्योंकि सोसाइटी हमें पता है कांस्टेंट नहीं है, डायनेमिक है, चेंज होती रहती है। तो इस वजह से आपको नई नई टाइपोलॉजीज जो फिट करे उस चेंजिंग रियलिटी को वैसी डिस्कवर करनी करते आपको रहना पड़ना है। आइडियल टाइप जो है परफॉर्म करता है various functions for the researcher. Functions देखो क्या, पहला हो गया मेजरिंग रॉड, क्लियर। सेकंड हो गया आपके पास ready reference and save the researcher from the hassles of studying a phenomena afresh, ठीक। सेकंड पॉइंट भी हो गया, मैंने आपको एक्सप्लेन कर लिया। For example ideal type of capitalism जो एग्जांपल मैंने आपको दी थी, अगर वो आपके पास एक रेडी रेफरेंस है समझने के लिए सेवनटीन सेंचुरी में जो कमर्शियल एक्टिविटीज हो रही थी उनको। Thirdly prediction possible, for example आप ब्यूरोक्रेसी का आपने आइडियल टाइप बनाया, अब आप किसी कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन को स्टडी कर रहे हो तो ब्यूरोक्रेसी के आइडियल टाइप से आप उस जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको प्रोडिक्ट कर सकते हो कि उस ऑर्गेनाइजेशन का बिहेवियर किस तरीके का हो सकता है, ठीक है।
फोर्थली ये आपको हेल्प करता है लिंक करने के लिए मल्टीपल फिनोमेना, उनको आप आपस में लिंक कर सकते हो, कंपेयर कर सकते हो, उनका रिलेशन फाइंड आउट कर सकते हो। ये स्टडी इन्होंने की थी पीईएससी, जो हमें पढ़नी भी है, Protestant ethic and spirit of capitalism. इसमें इन्होंने प्रोटेस्ट, जो प्रोटेस्टेंटिज्म है और कैपिटलिज्म है, इसका अलग अलग आइडियल टाइप बनाया, फिर इन दोनों को कंपेयर करके इनका रिलेशन जो है वो एस्टैब्लिश किया। अब इसका क्रिटिसिज्म देखते हैं। Weber has not suggested any specific method to identify the elements of ideal type. वो उन्होंने इन्वेस्टिगेटर पे रखा, जिसकी वजह से सब्जेक्टिविटी आने के चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि आइडियल टाइप के क्या एलिमेंट्स होने चाहिए वो उन्होंने नहीं बोला। इन्होंने कहा वन साइड एसेंचुएशन किसी भी एक प्रोसेस की, एक सोशल फिनोमेना की, ठीक है। Secondly, despite his claim of objectivity, जो आइडियल टाइप है ये हाईली ससेप्टेबल है to subjectivity of the investigator, क्योंकि अल्टीमेटली इन्वेस्टिगेटर के शोल्डर्स पे ही सारा काम है ये आइडियल टाइप्स फॉर्मुलेट करने का। नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इनका और एक important topic, authority. So till the time I upload next video, bye, take care, have a great day. Do give a thumbs up, share करें इसको फ्रेंड्स में, कमेंट सेक्शन में एक्टिव रहें, बताएं क्या समझ में आया क्या नहीं आया, या और कोई वीडियो अगर आप चाहते हैं मैं लेके आऊँ सोशियोलॉजी से रिलेटेड तो मेरे को ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं। तो do share, subscribe and support this channel. Bye bye, take care, have a great day.